नमस्कार दोस्तों, मैं CA Nitin Guru आप सभी को welcome करता हूं इस एक शॉर्ट इंफॉर्मेशनल वीडियो में। और इस वीडियो में मैं आपको NISM के रिसर्च एनालिस्ट, जो कि पेपर्स के स्केड्यूल में फिफ्टींथ एग्ज़ाम है, उसका इंट्रोडक्शन देने आ रहा हूं। और रिसर्च एनालिस्ट का कोर्स हमने अभी-अभी अपनी वेबसाइट Skill91 पे लॉन्च किया है। आप Skill91 पे जाकर हमारा रिसर्च एनालिस्ट का कोर्स बाय कर सकते हैं, जो कि बहुत ही नॉमिनल प्राइसिंग पे अवेलेबल है। इस कोर्स में हम रिसर्च एनालिस्ट के बारे में डिटेल में आपको पढ़ाते हैं, एक्सेलेंट एमसीक्यूज़ आपको देते हैं और प्रैक्टिस करवाते हैं ताकि आप अपना एग्जाम बहुत अच्छे से दे सकें। पहले आपके मन में कुछ सवाल हो सकते हैं कि रिसर्च एनालिस्ट का कोर्स किन्हें करना चाहिए। देखिए, अगर आप NISM की सीरीज स्टार्ट कर चुके हैं, अगर आप इक्विटी डेरिवेटिव का कोर्स हमारे साथ ऑलरेडी कर चुके हैं, म्यूचुअल फंड्स का भी कोर्स कर चुके हैं, तो रिसर्च एनालिस्ट उसकी श्रृंखला में नेक्स्ट कोर्स आता है। इक्विटी डेरिवेटिव के बाद कई बच्चे रिसर्च एनालिस्ट करते हैं, कई बच्चे म्यूचुअल फंड का करते हैं और फिर उसके बाद रिसर्च एनालिस्ट करते हैं। तो रिसर्च एनालिस्ट एक एक्सेलेंट करिकुलम है जो कि आपको ये बताता है कि कंपनीज किसी स्टॉक के ऊपर, किसी पोर्टफोलियो के ऊपर, किसी स्पेसिफिक कंपनी के ऊपर किस तरीके से रिसर्च करते हैं, कैसे टॉप डाउन अप्रोच, कैसे बॉटम टू अप अप्रोच, कैसे पहले इकोनॉमी को एनालाइज किया जाता है, पूरे देश को, फिर इंडस्ट्री को एनालाइज किया जाता है, फिर उसके बाद एक कंपनी को एनालाइज किया जाता है। इस सब के बारे में इस पर्टिकुलर करिकुलम में पढ़ाया जाता है और इसमें कुछ स्पेसिफिक ऐसी चीज़ें पढ़ाई जाती हैं जो आपको कहीं भी और ईजिली पढ़ने को नहीं मिलती, जैसे लीगल स्ट्रक्चर, यानी रिसर्च एनालिस्ट बनने के लिए NISM का एग्ज़ाम पास करना क्यों ज़रूरी है, क्या लीगल स्ट्रक्चर है, रिसर्च एनालिस्ट की क्या रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ है, जैसे सेबी उनके ऊपर कौन-कौन से लॉज के थ्रू गवर्न करता है, इनसाइडर ट्रेडिंग के बारे में बहुत सारी जानकारी है। मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि अगर आप रिसर्च एनालिस्ट का काम करना चाहते हैं तो आपको ये सर्टिफिकेशन लेनी कंपलसरी है। जी हाँ, अगर आप एक रिसर्च रिपोर्ट प्रिंट करना चाहते हैं, पब्लिश करना चाहते हैं, तो उसके लिए आपको रिसर्च एनालिस्ट की तरह सर्टिफिकेशन प्राप्त करना NISM की कंपलसरी है इंडिया में। और एक बात मैं बताना चाहूँगा, आजकल बड़ी-बड़ी कंपनीज जो फाइनेंस की फील्ड में एनालिस्ट रखती हैं, जिन लोगों को काम करवाती हैं, वो उन्हें ज़रूर मोटिवेट करती हैं। Even big fours like E Y, Deloittes, KPMG, ये लोग भी आजकल अपने एम्प्लॉयज़ को बहुत मोटिवेट करते हैं कि वो NISM की सर्टिफिकेशंस पूरी करें। तो यदि आपके पास वो सर्टिफिकेशंस पहले से ही पूरी होती हैं तो there are high chances of employment in as, as a financial analyst in one of the big fours also. तो मैं ये मानता हूँ कि ये सर्टिफिकेशन बहुत काम की है। सही समय पे सही स्किल अगर आप गेन करते हैं तो वो आपकी एम्प्लॉयबिलिटी को बढ़ाता है। उसी श्रृंखला में, आपकी स्किल बिल्डिंग के श्रृंखला में ये हमारा एक नेक्स्ट कदम है रिसर्च एनालिस्ट। देखिए, रिसर्च एनालिस्ट का जो करिकुलम है, पहली बात तो ये है कि आपको NISM की वेबसाइट पे जाके अपने आप को रजिस्टर करना है। रजिस्टर कैसे करना है, क्या प्रोसेस है, उसके लिए मैं ऑलरेडी एक वीडियो बना चुका हूँ।
अगर आप कहेंगे तो वो वीडियो मैं इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप उसे ज़रूर चेकआउट करिएगा अगर आपको NISM के लिए एग्ज़ाम रजिस्ट्रेशन या कैसे पूरा प्रोसेस स्टार्ट होता है अगर आपको वो जानना हो तो वो आपको पता लग जाएगा। वैसे मैं इस स्पेसिफिक एग्ज़ाम के बारे में बताऊं कि ये एग्ज़ाम एक सौ बीस मिनट का होता है। इसकी NISM की फ़ीस लगभग पंद्रह सौ है। अगर हम अपनी फ़ीस भी ऐड कर लें तो लगभग तेईस चौबीस सौ रुपये में आपको एक सर्टिफिकेशन मिल जाती है, which is well known, which is well accepted, which is required in the industry today. यानी आज की डेट में अगर आप एक एनालिस्ट की तरह काम करना चाहते हैं, अगर आप रिपोर्ट पब्लिश करना चाहते हैं अपनी रिसर्च करके, तो आपके पास सर्टिफिकेशन होनी कंपलसरी है। आप सोचिए कि वो सर्टिफिकेशन जो होनी कंपलसरी है वो कुल कॉस्ट आपको सिर्फ तेईस चौबीस सौ रुपये कर रही है, तो which is very very nominal, very very nominal. तो इस सर्टिफिकेशन के लिए आपको मैं पहले ये बता दूं कि फ़ीस जो देनी होती है ये NISM में जाएगी, ये हम नहीं ले रहे, ये NISM को जाती है। आप डायरेक्टली डिपॉजिट करते हैं, आप अपना एग्ज़ाम बुक करते हैं, पंद्रह सौ की फ़ीस है। उसके बाद आपको एक सौ बीस मिनट का टेस्ट मिलता है, सौ क्वेश्चंस होते हैं, मैक्सिमम मार्क्स हंड्रेड होते हैं और जो पासिंग मार्क्स हैं वो सिक्सटी होते हैं। सर्टिफिकेट की वैलिडिटी तीन साल होती है। सर ये वैलिडिटी का क्या मतलब है? वैलिडिटी का ये मतलब है क्योंकि करिकुलम चेंज होता रहता है, अगर आप एक एनालिस्ट हैं तो समय के साथ साथ आपको आगे बढ़ना होता है। तो इंस्टीट्यूट मानता है कि या तो तीन साल बाद आप एग्ज़ाम दोबारा दो, और एग्ज़ाम दोबारा नहीं देना चाहते तो एक वन डे की ट्रेनिंग होती है, उस ट्रेनिंग में आप जाके अपने आप को अपडेट कर सकते हैं नए स्किल्स के साथ। तो वो सारी पॉसिबिलिटीज़ रहती हैं। NISM की सीरीज़ का पंद्रहवां एग्ज़ाम है रिसर्च एनालिस्ट का एग्जामिनेशन। इसके ऑब्जेक्टिव्स क्या हैं? आपको स्टॉक मार्केट के बारे में पता हो, आपको टॉप टू डाउन और अप बॉटम टू अप दोनों अप्रोचेस के बारे में पता हो, किस तरीके से रिसर्च की जाती है माइक्रो लेवल पे, मैक्रो लेवल पे, फंडामेंटल्स क्या हैं और गुड रिसर्च की रिपोर्ट क्वालिटी क्या होती है। टेस्ट के मॉड्यूल मैंने आपको बता ही दिया। नेगेटिव मार्किंग पच्चीस परसेंट है, अगर आपका गलत आंसर होगा तो आ, आप ये मान के चलिए पॉइंट टू फाइव मार्क्स कट जाएंगे और आपका आंसर सही होगा तो आपको वन मार्क मिल जाएगा। और इसी के अगर हम करिकुलम के साथ साथ इसके बेनिफिट्स के बारे में समझें कि ये क्यों चाहिए आपको, तो टेस्ट के अगर हम ऑब्जेक्टिव समझें कि भाई क्यों हमें पढ़ाया जाता है ये, तो ये टेस्ट के ऑब्जेक्टिव्स हैं रिसर्च एनालिस्ट के कोर्स के। अब देखिए इसमें कितना कुछ कवर किया जाता है, शेयर्स वारंट से लेकर I P O F P O तक एक्सप्लेन किया जाता है, आपको बहुत सारी टर्मिनोलॉजीज़ पढ़ाई जाती हैं, ये सारा कुछ इस करिकुलम के अंदर कवर्ड है। अगर आप ध्यान से देखते हैं तो ये सब कुछ, ये पूरे के पूरे थर्टीन चैप्टर्स के रूप में आपके पास ये सब कुछ की कवरेज आपको कराई जाती है। एक्सेलेंट एमसीक्यूज़ हम लोग आपको प्रोवाइड करते हैं जो आपको बहुत मदद करते हैं ताकि आप ईज़िली क्लियर कर सकें अपना एग्ज़ाम ईज़िली बहुत अच्छे स्कोर के साथ। अगर हम बात करते हैं कि इसकी रीज़निंग क्या है, क्यों इस एग्ज़ाम को देना चाहिए, तो टर्मिनोलॉजीज़ को समझने के लिए, फंडामेंटल रिसर्च को समझने के लिए ये सारी चीज़ें पढ़ाई जाती हैं। जैसे देखिए इंडस्ट्री में B C G analysis, PESTLE analysis, Michael Porter के मॉडल को, एस सी पी के एनालिसिस को, ये सब कुछ आपको पढ़ाया जाता है। साथ ही साथ आपको एक अच्छा रिसर्चर बनाया जाता है। मतलब मेरी स्ट्रिक्ट रिकमेंडेशन रहती है कि अगर आप एक जीवन के ऐसे पड़ाव पे हैं कि आप काम कर रहे हैं लेकिन आपको रिसर्च की फील्ड में जाना है, एनालिसिस की फील्ड में जाना है, या फिर आप काम नहीं कर रहे हैं लेकिन आप ल-, आपको लगता है कि चार छः महीने में, एक साल में आप एम्प्लॉयमेंट के लिए अपने पेपर्स डालने स्टार्ट करेंगे, अपना सीवी डालना स्टार्ट करेंगे, तो मुझे लगता है कि NISM के सर्टिफिकेशन बेस्ट रहते हैं अपने आप को नॉलेज को अपग्रेड करने के लिए। इसके दो रीजंस हैं। एक तो इनकी सभी सर्टिफिकेशन बहुत क्विक है, लगभग एक महीने के अंदर अंदर आप एक सर्टिफिकेशन कर सकते हैं। तो अगर आप छः महीने में छः सर्टिफिकेशंस कर लेते हैं तो आप इफेक्टिवली जब किसी भी एम्प्लॉयर के पास जाएंगे तो you are not a fresher, आप बहुत सारी सर्टिफिकेशंस के बेनिफिट के साथ जा रहे हैं, यानी आप अपने आप को प्रूव करके जा रहे हैं कि मुझे इनकी नॉलेज है और आप इनमें अच्छा स्कोर कर सकते हैं। प्लस जो कॉस्ट है वो बहुत कम है। अगर ईमानदारी से बताऊं, आप मान लेते हैं कि एक व्यक्ति ने छः महीने मेहनत करी और हर महीने एक एक सर्टिफिकेशन पूरी करी, तो छः महीने में उन्होंने स्पेंड किए सिर्फ लगभग लगभग आप मान के चलो कि पंद्रह हज़ार रुपये। लेकिन पंद्रह हज़ार रुपये में, जिसमें हमारी कोचिंग फ़ीस भी इंक्लूडेड है, इंस्टीट्यूट की फ़ीस भी इंक्लूडेड है, लेकिन इस पंद्रह हज़ार रुपये को स्पेंड करके छः महीने के टाइम में पहली बात उन्हें इमेंस नॉलेज हो गई काम के बारे में, मार्केट्स के बारे में। और उसके बाद जब वो एम्प्लॉयमेंट के लिए अपने पेपर्स डालते हैं तो देर आर हाई चांसेस कि उन्हें शायद पर मंथ ही उतनी एक्स्ट्रा पे मिल रही हो। देर आर हाई चांसेस कि आपका पैकेज हायर होगा, आपकी एम्प्लॉयमेंट जल्दी होगी। अगर बहुत सारे लोग हैं उधर तो शायद वो लोग जिनके पास NISM की सर्टिफिकेशन होगी उन्हें डेफिनेटली प्रेफरेंस दी जाएगी, क्योंकि जो एम्प्लॉयर है, जो रिसर्च फील्ड में आपको रखना चाहता है, जो इक्विटी रिसर्च या किसी भी तरीके की रिसर्च में आपको रखना चाहता है, उन्हें पता है कि इन लोगों के पास नॉलेज है, इन लोगों ने पढ़ाई कर रखी है, तो इनको ट्रेन करने में हमें कम समय लगेगा। So they would definitely employ you. तो हमेशा अपने आप को नॉलेज के साथ साथ एम्प्लॉयमेंट रेडी कोर्सेज भी करने चाहिए। एंड NISM की सीरीज़ उसी श्रृंखला में, बिल्कुल उसी श्रृंखला में एक एग्ज़ाम है, ज़रूर इसे प्रिपेयर करें। Skill91 को विजिट करें। NISM के इक्विटी डेरिवेटिव्स का कोर्स, म्यूचुअल फंड डिस्ट्रीब्यूटर का कोर्स और रिसर्च एनालिस्ट का कोर्स, ये तीनों कोर्सेज हम प्रोवाइड कर चुके हैं। अ, मैं आपको एक बारी वेबसाइट पे ले चलता हूँ। ये देखिए जी, हमारा ये Skill91 का पोर्टल है। आप इस पे जा सकते हैं और इस पे आपको बहुत सारे स्किल बिल्डिंग कोर्सेज मिल जाएंगे, अ, जिसमें इसके कि आपके पास NISM अगर मैं टाइप करता हूँ तो आपके पास NISM के ऊपर बेस्ड कोर्सेज आ जाएंगे। इसी श्रृंखला में इक्विटी डेरिवेटिव और म्यूचुअल फंड के कोर्सेज का टैब आपको ऑलरेडी दिख रहा है। रिसर्च एनालिस्ट आपके पास बहुत जल्दी आ जाएगा। बहुत रीजनेबली प्राइस्ड कोर्सेज हैं, एक्सेलेंट कोर्सेज हैं, एक्सेलेंट MCQs के साथ। You are most welcome to start this journey with us. और मैं आपके साथ बना रहूँगा। कोई भी आपको डाउट है तो कोर्स के अंदर मैं आपको अपना फ़ोन नंबर भी प्रोवाइड करता हूँ, अपना इंस्टाग्राम आईडी भी देता हूँ, आप डायरेक्ट मुझसे कम्युनिकेट कर सकते हैं and I get back to you. All right, all the very best and welcome you all to Skill91.
Because when you upskill yourself you become employable. आपकी जॉब ईजिली लगती है, आप अपनी जॉब्स में आगे बढ़ सकते हैं। हमारे पास बहुत सारे ऐसे कैंडिडेट्स हैं जो ऑलरेडी एम्प्लॉयड हैं, लेकिन Skill91 के कोर्सेज करने के बाद उन्हें अपने जॉब में ही प्रमोशंस मिली हैं, इंटरनली जॉब में प्रमोट किया गया है या सैलरीज इंक्रीज़ हुई हैं, एम्प्लॉयमेंट मिली है किसी और कंपनी में easily because of the certifications. तो बने रहें और ध्यान रहे कि ये जो NISM की सर्टिफिकेशन है ये हमारी सर्टिफिकेशन नहीं है, ये सेबी की एजुकेशनल विंग है, यानी NISM की जो एजुकेशनल बॉडी है वो सेबी डिराइव करता है, सेबी की पावर से चलती है। तो आपके पास जो सर्टिफिकेशन आ रही है वो मैं नहीं दे रहा हूँ, वो सेबी दे रहा है। सोचो, stock exchange board of India, it's valuable. आप मेहनत करें, हम आपके साथ हैं। ऑल द वेरी बेस्ट, ध्यान रखें, लव यू ऑल। अपना अपना अच्छे से ध्यान रखें, अपने आप को अपस्किल करते रहें। कोई भी डाउट हो ज़रूर चैट बॉक्स में लिख के भेजिएगा, मैं पूरी कोशिश करूंगा कि अपनी नेक्स्ट वीडियो में आपके उन डाउट्स को कवर अप कर सकूं। Bye bye.